The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION और आज हम बात करेंगे कानों में दर्द का। कानों में दर्द बहुत लोगों को होता है और कई लोगों को उसका कारण नहीं समझ आता और उन्हें लगता है कि कुछ चला तो नहीं गया, कोई दिक्कत तो नहीं हो गया, क्या हो गया क्या नहीं हो गया। खासकर ये होता है स्विमिंग करने के बाद, स्विमिंग करी कल से दर्द, स्विमिंग करी कल से दर्द, तो ऐसी तैसी हो जाती है लोगों की। सो इसी चक्कर में लोग बैठे रहते हैं कि हमने ऐसे कौन से पाप करे, स्विमिंग करी और क्या करे। So let's start the discussion on ear ache. So ear ache <clears throat> क्या है? ईयर एक इज बेसिकली जो एक, एक शार्प और मान लीजिए डल और बर्निंग सा पेन होता है आपके एक या दोनों कानों के अंदर। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज देखने वाली है कि ये ईयर पेन जो है ये तीन चार मेन मेन कारण होते हैं और इसके रिलेटेड कंडीशंस भी हैं। रिलेटेड कंडीशंस भी बताएंगे, कारण भी बताएंगे। ये ईयर पेन कुछ वक्त के लिए हो सकता है, शॉर्ट टाइम हो सकता है, लॉन्ग टाइम ऑनगोइंग हो सकता है। इसके साथ ईयर का इन्फेक्शन हो सकता है जिसको हम बोलते हैं ओटाइटिस मीडिया, बीच वाले ईयर का इन्फेक्शन हो सकता है। स्विमर्स ईयर नाम का एक और बीमारी होती है, और मेलिग्नेंट ओटाइटिस एक्सटर्ना, मतलब यहां पे बाहर के ईयर का इन्फेक्शन खतरनाक वाला भी हो सकता है। समझने वाली बात है, ईयर पेन खासकर अगर होता है तो उसके साथ के सिम्टम्स का इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है कि क्या आपको बुखार है, क्या आपको कोई फजीनेस है कि वो आवाजें आ रही है अजीब सी, क्या आपका, आ, मान लीजिए इरिटेबिलिटी बढ़ गई है, या अगर बच्चा है तो क्या ये ज़्यादा रो रहा है। ऐसे चीज़ों के बारे में बातचीत हो सकती है क्योंकि बच्चे में बहुत कॉमन है ये ईयर पेन, कान में दर्द बच्चे ज़्यादातर बोलते हैं, तो बच्चे, बच्चों के केस में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे लोगों को तो जैसे ही ईयर इन्फेक्शन होता है उनको माइनर हियरिंग लॉस भी हो जाएगा during and even right after ear infection, और ज़्यादातर ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। ईयर, ये जो हियरिंग लॉस है, hearing loss is very, but, uh, कोई लंबे समय तक, uh, नहीं रहता hearing loss, but is very rare कि भाई लंबे समय तक रहे। अब बात समझते हैं ईयर में इन्फेक्शन या ईयर में पेन होता ही क्यों है। इसके लिए थोड़ा सा एक एनाटॉमी यानी इसके स्ट्रक्चर को समझना पड़ेगा। There is something called as Eustachian tube. एक ट्यूब है जो आपके, अ, बीच वाले ईयर के हिस्से से आपके बैक ऑफ द थ्रोट, गले में खुलती है। ऐसे करते हैं ना, ऐसे यहाँ से एक ईयर ये नोज से पीछे, थ्रोट के पीछे खुलती है यूस्टेशियन ट्यूब। ऐसे ऐसे करते हो जब, या जब इसमें जाते हो, क्या नाम है, एरोप्लेन में जाते हो, एक हाइट पे जाते हो, तो वो होता है ना यूस्टेशियन ट्यूब बंचल होती है, वो चीज़, वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो यूस्टेशियन ट्यूब होती है। यूस्टेशियन ट्यूब जो है वो क्यों बनी है? वो इसलिए बनी है कि बाप के मिडल ईयर से अगर कोई लिक्विड है, कोई फ्लूइड है, कोई ये कोई म्यूकस है, वो वहां से ड्रेन होके गले में आ जाए। सो यूस्टेशियन ट्यूब बनी है। अगर ये यूस्टेशियन ट्यूब ब्लॉक हो जाती है तो आपके मिडल ईयर में पानी जमा हो जाएगा और ये प्रेशर क्रिएट करेगा, और इस प्रेशर जो क्रिएट करेगा इसकी वजह से पेन हो सकता है। ये पेन अगर ज़्यादा देर तक रहा, प्रेशर ज़्यादा देर तक रहा, तो इन्फेक्शन भी हो सकता है। So this is important, Eustachian tube blockage, one of the most common reason for ear pain, Eustachian tube blockage, right? Adults में यूस्टेशियन ट्यूब जो है, ईयर पेन जो है, ये इन्फेक्शन से होना के कारण कम होता है, इन्फेक्शन के कारण कम होता है एडल्ट में, बच्चों में इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। अगर आपको एडल्ट एज में ईयर पेन हो रहा है या ईयर के आसपास पेन हो रहा है तो वो हो सकता है यहाँ जो पेन हो, इसको टीएम जॉइंट बोलते हैं, temporo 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 mandibular joint, temporal bone और ये मैंडिबल, ये कहाँ जो टीएम जॉइंट पे होता है, या फिर थ्रोट पे, थ्रोट से रेफर्ड पेन हो सकता है, थ्रोट से रेफर्ड पेन होता है ईयर में। और कई सारे पेन के कारण हो सकते हैं ईयर के, यहाँ तक कि ये जॉ वाली हड्डी है, अगर जॉ के यहाँ के जॉइंट का आर्थराइटिस हो जाए वहां पे, तो वो ईयर पेन कर सकता है। ईयर इन्फेक्शन तो है ही एक कारण। ईयर में इंजरी हो जाए, प्रेशर चेंज, चपाड़ मार दिया किसी ने यहाँ पे चंप से चंप दिया तो भी हो सकता है। और आ, आ, कोई चीज डाल दी बच्चे ने, कुछ ईयर में फंस गया, उसके वजह से हो सकता है। ईयर ड्रम फाड़ दिया, फट गया, उसके वजह से हो सकता है। साइनसेस होते हैं जो यहाँ यहाँ यहाँ, साइनसेस के इन्फेक्शन की वजह से भी यूस्टेशियन ट्यूब ब्लॉक हो जाती है, फिर वही होगा, है कि नहीं। सोर थ्रोट, गला खराब हो तो भी आपके साइनसेस भर सकते हैं, वो भी एक कारण है। और टूथ के वजह से, दांत में इन्फेक्शन की वजह से भी कानों में दर्द हो सकता है भैया। सो ये सारी चीज़ें याद रखिए। और इसके अलावा मान लीजिए अगर किसी ने कॉटन स्वैब है वो डाला, उसके वजह से ईयर कनाल में इन्फेक्शन, इरिटेशन, उसके वजह से भी हो सकता है। और अगर कान में शैम्पू या साबुन रह जाए आपका तो भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों से ईयर पेन हो सकता है। तो सबसे बड़ा सवाल भैया, करोगे क्या, करोगे क्या? ईयर पेन हो गया तो आप क्या करोगे, डॉक्टर के पास कब जाओगे, घर पे क्या करोगे, इसके बाद समझते हैं। सबसे पहले घर पे होम केयर क्या करोगे, क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या कान में उंगली डाले, कान में सुई वो डाले, तेल डाले, क्या कान में पानी डाले, क्या कान में वो ईयरबड डाले, क्या डाले क्या ना करें, तो समझ लेते हैं पहले। सबसे पहले अगर आपको कानों में दर्द हो रहा है तो एक ठंडा पैक यानी कि कोल्ड पैक ले लीजिए, कोल्ड पैक ले लीजिए, या फिर एक ठंडा क्लॉथ को ठंडे पानी में डुबो लीजिए, जैसे आप इधर पट्टी करते हैं उसको ईयर के आउटर साइड पे रखिए और कितने टाइम के लिए धीरे धीरे रखिए उसको, ज़्यादा देर नहीं करना, इसको रख रखिए, थोड़ी देर रखिए, हटाइए, थोड़ी देर हटाइए, हटाइए, इसको रखिए आप ऐसा बीस, दस, पंद्रह, बीस मिनट करिए, इससे पेन रिड्यूस हो जाएगा। ठंडा यानी ईयर की ठंडी पट्टी। सेकंड आप कर सकते हैं च्यूइंग। जब आप च्यू करते हैं तो च्यूइंग से यूस्टेशियन ट्यूब खुलती है, खुलती है, तो उससे क्या होगा, ईयर के अंदर का प्रेशर कम हो जाएगा। च्यूइंग गम बहुत आ, लोग करते हैं कि खा लें खा लें खा लें, लेकिन गम क्या होता है, आ, यंग बच्चों को नहीं देना है, वो गलती से उसको चोक कर लेते हैं, तो यंग, बहुत यंग बच्चे ना दें, च्यूइंग गम वरना चल सकती है इसमें। Resting is also very important कि आप आराम करें आप, और वो भी एक पोजीशन में, पोजीशन कौन सी, अपराइट पोजीशन, यानी कि थोड़ा सा अपना बेड ऊपर करके या फिर जो आपका सोफा है सोफे पे आप रेस्ट करें, ना कि सीधा लेटे, उससे क्या हो, प्रेशर कम होता है, ग्रेविटी का हेल्प करते हैं। उसके अलावा आप घर पे कुछ दवाइयाँ ओवर द काउंटर मेडिकेशन ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं, जैसे ईयर ड्रम आपका अगर रप्चर नहीं हुआ है, पेन है तो पेन किलर ले सकते हैं, जैसे कि एसिटामाइनोफिन यानी कि पैरासीटामोल, ब्रूफिन यानी आप डाइक्लोफिनेक, ऐसी दवाइयाँ ले सकते हैं। उसके अलावा एस्पिरिन नहीं लेना, एस्पिरिन, इकोस्प्रिन, एस्पिरिन, डिस्प्रिन ये नहीं लेना है, डिस्प्रिन नहीं लेना, पैरासीटामोल, डाइक्लोफिनेक ये दो चीज़ें ले सकते हैं, यानी आइबुप्रोफेन। इसके अलावा अगर ईयर पेन तब हो रहा है जब आप एरोप्लेन में हो, एयरप्लेन में हो, आप एल्टीट्यूड हाई हो रहा है, तब कुछ नहीं करना है, तब सिर्फ आपको स्वॉलोइंग करना है, कोई चीज़ पी लीजिए, पानी पीते जाइए, जूस पीते जाइए स्ट्रॉ लगा के, या फिर च्युइंग गम खाते जाइए, तो नहीं होगा। बच्चे हैं तो बच्चों को बॉटल दे दीजिए चूसने के लिए अपनी, या वो होता है वो बच्चों वाला, या फिर ब्रेस्ट मिल्क भी पी सकते हैं छोटे बच्चे। इसके अलावा ईयर एक ना हो उसके लिए क्या करें, हो गया तो ये करें, नहीं हो उसके लिए स्मोकिंग बंद कर दें, सेकेंड हैंड स्मोकिंग, स्मोकिंग दोनों से ईयर इन्फेक्शन बच्चों में बहुत कॉमन है। बच्चों में जो आप स्मोक करते हैं बच्चों में इन्फेक्शन हो जाता है सेकेंड हैंड स्मोक के। और आउटर ईयर में उल्टी सीधे ऑब्जेक्ट्स ना डालें, उसके लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है हमने। उसके अलावा ड्राई करना है ईयर को बात करने के बाद, उसके लिए ट्रैगस होता है ईयर के सामने जो एक जगह है वहां पे आप टोई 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 ऐसे दबाएं, ऐसे नीचे करके, तो ईयर जो है आपका खाली हो जाएगा बहुत बढ़िया। नहाने के बाद कुछ रहेगा नहीं उसमें। इस तरह ही खाली करना होता है और कुछ नहीं करना होता, उसमें कुछ डाल के जरूरी नहीं है करना। और एलर्जीज अगर हैं आपको तो एलर्जी कंट्रोल करें और कुछ नहीं करना है बस। और कुछ एंटी हिस्टामिन्स ले सकते हैं अगर आपको पता है ठंड आ गई, मेरा तो कान ऐसी तैसी होना तो एलर्जी होने वाली, तो एंटी हिस्टामिन्स या डिकंजेस्टेंट्स आप ले सकते हैं अगर कंजेशन लग रही है। बस इतना ही करना है। तो डॉक्टर के पास कब जाना है? डॉक्टर के पास तब जाना है अगर आपको बुखार हो गया है, बहुत ही दर्द हो रहा है, नहीं ठीक हो रहा, और अगर लग रहा है कि कुछ इन्फेक्शन हो ही चुका है कान के अंदर, पस आ रही है, कुछ आ रहा है कान से, तो आप डॉक्टर के पास जाएं। बच्चे को या बड़ों को किसी को भी अगर चक्कर आ रहा है, सर में दर्द है, या फेशियल मसल वीक हो रही है, स्वेलिंग आ रही है वहाँ पे, तो बिल्कुल डॉक्टर के पास तुरंत दौड़ के जाएं। और अगर बहुत पेन है तब तो जाना ही है, ठीक है। तो इन सब सिम्टम्स में आप डॉक्टर के पास जाएं। बाकी सिम्टम्स के लिए डॉक्टर आपका फिजिकल एग्जामिनेशन करके उसके हिसाब से आपको दवाई या ट्रीटमेंट या कोई भी जो इन्वेस्टिगेशंस हैं, टेस्ट हैं, वो बताएंगे। एंटीबायोटिक देनी है, ड्रॉप देनी है, गोली देनी है, स्टीरॉयड देना है, क्या देना है वो बताएंगे। जी हाँ, बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। एलर्जिक भी होता है, इन्फ्लामेटरी भी होता है, इन्फेक्शन भी होता है, कभी कभी सूजन को कम करने के लिए दवाइयाँ भी देनी पड़ती है, स्टीरॉयड भी देना पड़ता है। So lot of things are there. So वो डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपके केस में क्या combination of treatment will be best. So don't do any other treatment than this. So दवाइयों के नाम पे आप घर पे क्या खा सकते हैं, एंटीकोलिनर्जिक यानी सर्दी की दवा, डीकंजेस्टेंट और पेन किलर। पेन किलर में डिस्प्रिन डिस्प्रिन नहीं खाना, बस इतना। बच्चों के केस में पीडियाट्रिशियन से बात करें, अपने तरफ से उल्टा सीधा चीज़ें ना खाएं। कान में तेल तूल पूल चाल कुछ नहीं डालना कान में कतई, सिर्फ और सिर्फ आपने कान को पानी से, पानी थोड़ा बहुत कान नहाते समय चला गया कोई दिक्कत नहीं है, साबुन फूबुन नहीं डालना उसमें, बाकी ऊपर से साबुन करें ऐसे अंदर अंदर साबुन नहीं डालना। So those things are not suppose to go inside the ear. Earbud भी नहीं डालते हैं कायदे से, तो वो आप देख सकते हैं हमारा video. Thank you so much, stay connected, stay healthy.